स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं जो ये जिम्बाब्वे वर्सेस आयरलैंड की टीम के बीच में जो ये 2nd ODI का मैच खेला जाएगा, इस मैच के बारे में इस वीडियो हम लोग बात करेंगे। तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको यहाँ पे सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच पंद्रह दिसंबर दोपहर बारह बज के पैंतालीस मिनट से हरारे स्पोर्ट्स क्लब हरारे में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें ओडीआई का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं Pitch report से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये एक बैलेंस विकेट रहता है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ का दो सौ अड़तीस करा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे पेस और स्पिन दोनों अच्छा करते हैं, तो आप लोग दोनों को अपनी टीम में लेके चल सकते हो। अब दोस्तों इस वेन्यू के बारे में थोड़ा सा हम लोग और जानें तो टोटल ओडीआई इंटरनेशनल के यहाँ पे एक सौ साठ मैच अभी तक खेले गए हैं, जिसमें से छिहत्तर बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, तिरासी बार यहाँ पे चेसिंग करने वाली टीम जीती है। तो बैटिंग फर्स्ट और सेकंड में उतना कोई खास अंतर रहा नहीं है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो जो यहाँ पे एक सौ साठ मैच खेले गए हैं उसमें से अगर आप देखोगे तो सैंतीस बार यहाँ पे दो सौ के बिलो स्कोर रहा है, चौवन बार दो सौ से लेके दो सौ उनचास के बीच में स्कोर गया है और बावन बार दो सौ पचास से दो सौ निन्यानवे के बीच में बना है और सत्रह बार तीन सौ के पार भी यहाँ पे स्कोर जा चुका है। यानी कि ठीक ठाक विकेट रहती है, अगर कोई टीम यहाँ पे संभल के खेले तो अच्छा खासा स्कोर बनाया जा सकता है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पेस वर्सेस स्पिन के बारे में और थोड़ा सा जाने तो दोस्तों जो लास्ट पांच ओडीआई के मैच इस वेन्यू पर खेले गए हैं, अगर आप लोग उनमें देखोगे तो यहाँ पे सैंतीस विकेट पेसर्स ने निकाले हैं, वहीं चौंतीस विकेट स्पिनर को भी मिले हैं। तो यहाँ पे स्पिनर भी पीछे नहीं है, यहाँ पे स्पिन पेस दोनों अच्छा करते हैं, तो आप लोग दोनों को अपनी टीम में लेके यहाँ पे चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले बात करते हैं जिम्बाब्वे की टीम के बारे में। तो दोस्तों यहाँ से ओपन करेंगे जॉयलार्ड गुम्बी और यहाँ पे खम्बू खम्बे। इनका आप यहाँ पे देख सकते हो। जॉयलार्ड गुम्बी की पहले बात करें तो इन्होंने आठ मैच खेले हैं, दो सौ अट्ठारह रन बनाए हैं, सत्ताईस का एवरेज। ओवरऑल ठीक ठाक प्लेयर है, इन्होंने ठीक ठाक ओडीआई में किया है। इनके अलावा खम्बू खम्बे का देखोगे ओडीआई में आठ मैच खेले हैं, एक सौ बाईस रन है, पंद्रह का एवरेज है। लिस्टे में इनका आप देखोगे सैंतालीस मैच में पंद्रह सौ अट्ठासी रन है, छत्तीस का एवरेज है। तो डोमेस्टिक लेवल पे इनका काफी अच्छा परफॉर्मेंस रही है परफॉर्मेंस रही है पर अभी जो ओडीआई इंटरनेशनल मैचेस खेले हैं उसमें उतना अच्छा नहीं कर पाया, पर ओपनिंग करते हैं तो आपके जीएल के अच्छे पिक रहेंगे, जीएल में जरूर ट्राई करना।
इनके बाद दोस्तों यहाँ पे इनोसेंट कैया, इनका देखोगे righty batter, leg break bowling भी करा लेते हैं। 18 मैच ओडीआई में अभी तक खेले हैं, 445 रन है, 26 का एवरेज है, 0 विकेट है। ये भी अच्छे प्लेयर हैं, ओपनिंग भी ये कर लेते हैं। इनके अलावा यहाँ पे सिकंदर रजा है, एक सौ सैंतीस मैच में इकतालीस सौ चार रन है, सैंतीस का एवरेज है, पचासी विकेट है। लास्ट मैच में टू डाउन पे बैटिंग करने आए, वैसे ये टू डाउन पे करते हैं, कभी थ्री डाउन पे भी आ जाते हैं, तो इनका भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अपनी टीम के मैन ऑलराउंडर है। रियान बर्ल का देखोगे अड़तालीस मैच आठ सौ साठ रन, चौबीस का एवरेज, उन्नीस विकेट। क्लाइव मदन क्लाइव मदंडे दस मैच एक सौ चौरासी रन, तीस का एवरेज। विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, अच्छी हिटिंग भी कर लेते हैं और विकेट कीपिंग भी करेंगे, तो फर्स्ट बैटिंग में आप लोग इनको भी ट्राई कर सकते हो। लुक जोंगवे दोस्तों इंपॉर्टेंट है, इकतालीस मैच चार सौ छह रन, चौदह का एवरेज, उनतालीस विकेट। ये आपको बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। ब्रेंडन मऊता का देखोगे दस मैच अस्सी रन, बीस का एवरेज, सात विकेट। रिचर्ड नगरावा चालीस मैच एक सौ साठ रन, ग्यारह का एवरेज, सैंतालीस विकेट। ये भी अपने टीम के मतलब मैन बॉलर हैं और अच्छा खासा रिसेंट में परफॉर्म भी कर रहे हैं। इनके अलावा यहाँ पे ब्लेसिंग मुजरबानी है, तैंतालीस मैच ओडीआई खेले हैं, चौवन विकेट अभी तक निकाल चुके हैं, विकेट टेकर हैं। इनके बाद यहाँ पे टनाका चिवांगा ओडीआई में अभी छह मैच खेले हैं जिसमें तीन विकेट है। लिस्ट ए में इनका काफी अच्छा परफॉर्मेंस रही है, उनतालीस मैच में पचास विकेट है। तो आप लोग यहाँ पे सबका देख के चल सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे जो इनके बेंच पर बैठने वाले हैं उनका भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बाकी दोस्तों इनमें से कौन खेलेगा ये कहना काफ़ी मुश्किल है, तो इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं आयरलैंड की टीम के बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग आयरलैंड की टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग यहाँ वीडियो को पूरा देखना। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें पॉल स्टर्लिंग की, अपने टीम के मेन बल्लेबाज हैं, कैप्टन है, righty batter, off break bowling करा लेते हैं, पर दोस्तों इनका रिसेंट काफ़ी खराब है। ओवरऑल देखोगे, सॉरी दोस्तों, तो यहाँ पे दोस्तों पॉल स्टर्लिंग का आप ओवरऑल देखोगे तो काफ़ी अच्छा स्टार्ट्स रखते हैं। एक सौ छप्पन मैच में छप्पन सौ तेईस रन है, अड़तीस का एवरेज है, तैंतालीस विकेट है, पर रिसेंट उतना अच्छा नहीं है, तो आप लोग इनका मैं फिफ्टी फिफ्टी हूँ, आप लोग लेना चाहो ले भी सकते हो, ड्रॉप भी कर सकते हो, क्योंकि रिसेंट में अभी जो टी ट्वेंटी सीरीज भी हुई है उसमें भी कोई खास इनकी परफॉर्मेंस रही नहीं है। एंडी बलब्रीन की बात करें, राइटी बैटर हैं, एक सौ तीन मैच खेले हैं, उनतीस सौ इक्कीस रन है, बत्तीस का एवरेज है। कर्टिस कैम्फर का देखोगे तैंतीस मैच सात सौ छियासठ रन, तैंतीस का एवरेज, चौबीस विकेट, ये काफी इंपॉर्टेंट है। हैरी टेक्टर इकतालीस मैच पंद्रह सौ बावन रन, पचास का एवरेज, दो विकेट। हैरी टेक्टर भी दोस्तों ओडीआई के काफी बेहतरीन खिलाड़ी है, पचास का एवरेज है, तो आप यहाँ पे देख के समझ सकते हो। लॉर्कन टकर सैंतालीस मैच छह सौ छियानवे रन, बीस का एवरेज, विकेट कीपर बल्लेबाज है। विकेट कीपिंग में दोस्तों आपके पास दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, टकर और मदंडे, जिसकी भी टीम पहले बैटिंग करे आप उसको लेके जा सकते हो। बाकी यहाँ पे डॉकरेल है, इनका आप यहाँ पे देखोगे एक सौ बीस मैच में तेरह सौ सत्ताईस रन, चौबीस का एवरेज, एक सौ छह विकेट। डोकरेल भी दोस्तों काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, अच्छी खासी हिटिंग भी करते हैं और संभल के भी खेल लेते हैं, तो ओवरऑल ठीक ठाक प्लेयर हैं। बाकी यहाँ पे एंडी एम एंडी मकबरीन है, लेफ्टी बैटर हैं, ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी कराते हैं, तिरासी मैच में आठ सौ छब्बीस रन, अट्ठारह का एवरेज, चौरासी विकेट। मार्क अडेर चवालीस मैच तीन सौ इकहत्तर रन, अट्ठारह का एवरेज, पचपन विकेट। अडेर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अपनी टीम के मेन बॉलर भी हैं और अच्छी खासी बैटिंग भी कर लेते हैं। मकरती का देखोगे चवालीस मैच में 212 रन, 10 का एवरेज, 70 विकेट, इनका भी काफ़ी अच्छा है। बाकी यहाँ पे क्रैग यंग है, बयालीस मैच इन्होंने खेले हैं ओडीआई में, बहत्तर विकेट ले चुके हैं, लिटिल 35 मैच 50 विकेट। तो आप इसी तरह यहाँ पे सबका देख सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों जिनके बेंच पर बैठने वाले हैं उनका भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बाकी इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्स आपको टेलीग्राम पर शेयर कर ही दिया जाएगा, तो उसके लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोस्तों दोनों टीम्स ने हेड टू हेड में टोटल 19 ओडीआई के मैच खेले हैं, जिसमें से 8 जिम्बाब्वे ने जीते, 8 आयरलैंड की टीम ने जीते, एक मैच टाई रहा है और दो मैच इनके नॉट रिजल्ट रहा है। तो दोनों का अगर आप यहाँ पे देखोगे तो 50-50 रहा है, तो आप ये चीज़ भी यहाँ पे देख के चल सकते हो। तो दोस्तों इस मैच के बारे में हमने अब यहाँ पे सब कुछ जान लिया। अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो टेलीग्राम पर ही मिलेगी। तो जुड़ जाना, लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो चलिए अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने विकेट कीपिंग में फिलहाल के लिए टकर को लिया है, पर इनके अलावा आपके पास मदंडे का ऑप्शन है और यहाँ पे गुम्बी भी यहाँ पे विकेट कीपिंग में दिए हुए हैं। पर ये लास्ट में दोस्तों ओपनिंग करने आए थे, विकेट कीपिंग हालांकि मदंडे ही करेंगे, पर गुम्बी को आप लोग यहाँ पे ट्रम्प पिक के तौर पे ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ओपनिंग करने आ रहे हो, लास्ट में ठीक ठाक टच में भी लग रहे थे, तो ये ठीक ठाक आपके चॉइस बन सकते हैं। इनको हम लोग यहाँ पे पिक करके चल सकते हैं। फिलहाल के लिए मैंने टकर को लिया है। बैटिंग सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मैंने हैरी टेक्टर को लिया है। इनके अलावा आप देखोगे तो इनोसेंट कैया को लिया है। कैया का सिलेक्शन कम है पर ओवरऑल ओडीआई के ठीक ठाक प्लेयर है, तो मैंने इस वजह से इनको पिक किया है। आप लोग चाहो तो कैया की जगह बलबरीन को ले सकते हो, पॉल स्टर्लिंग को ले सकते हो, या फिर किसी अदर प्लेयर के साथ भी जा सकते हो। अरविंद खेलेंगे, इंपॉर्टेंट है, पर अभी नहीं खेले तो मेरे हिसाब से शायद नहीं खेलेंगे। बाकी यहाँ पे अभी कोई खेलेगा नहीं, तो इनमें से जो भी खेलेगा उसका स्टार्स मैं टेलीग्राम पर शेयर आपको कर ही दूंगा। तो फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे इन दोनों बैटर को लिया है। अब यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मैंने सिकंदर रजा को लिया है, कैम्फर को लिया है, बर्ल को लिया है, डॉकरेल को लिया है। विलियम्स खेल जाते हैं, मस्ट पे कराएंगे, पर अभी इनका भी कन्फर्म नहीं है खेलेंगे या नहीं। इनके अलावा दोस्तों मबूता, मबूता भी एक अच्छे प्लेयर हैं, ये अच्छी खासी बॉलिंग भी कराते हैं और बल्लेबाजी भी ठीक ठाक कर लेते हैं, तो इनको हम लोग फर्स्ट बैटिंग में ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि बैटिंग थोड़ा सा नीचे आएगी, पर फर्स्ट बैटिंग में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मकबरीन भी आपके फर्स्ट बैटिंग में ही इंपॉर्टेंट रहेंगे, चेसिंग में उतने इंपॉर्टेंट शायद नहीं रहेंगे, तो मैं फिलहाल के लिए इनको नहीं ले रहा हूँ। मैंने यहाँ पे जोंगवे को लिया है, सिलेक्शन काफ़ी कम है, पर ये बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी कर लेते हैं, इस वजह से मैंने पिक किया है। मदवेरे और ये लोग खेलेंगे तो इनका स्टार्ट मैं टेलीग्राम पर आपको शेयर कर ही दूंगा। अब बॉलिंग सेक्शन में देखोगे तो मैंने यहाँ पे नगरावा को लिया है, लिटिल को लिया है, अडेर को लिया है। अडेर को लोग ड्रॉप कर रहे हैं, पर दोस्तों आप लोग ड्रॉप मत करना, काफी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, तो इनको लेके चलना। इनके अलावा क्रैग यंग फर्स्ट बॉलिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेथ में बॉलिंग कराने आते हैं और विकेट टेकर है, तो इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी, तो फिर मैं इनको भी लेके जाऊंगा। फिलहाल के लिए मैं नहीं ले पाया हूं क्योंकि ऑलरेडी मैं यहाँ पे ग्यारह प्लेयर ले चुका हूं। मुजरबानी भी फर्स्ट बॉलिंग में इंपॉर्टेंट रहेंगे, हालांकि दोनों इनिंग में ट्राई कर सकते हो, मुजरबानी एक अच्छे बॉलर हैं। हम एक ही दोस्तों बात करें तो दोस्तों हमें ठीक ठाक बल्लेबाजी भी कर लेते हैं और बॉलिंग भी यहाँ पे कराएंगे। सॉरी दोस्तों, तो यहाँ पे दोस्तों हमें बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं और बॉलिंग तो कराएंगे, तो ये भी आपके ट्रम्प पिक बन सकते हैं। ओवरऑल अच्छा स्टार्ट्स रखते हैं। बाकी यहाँ पे नीचे चिवांगा है, इनको आप लोग जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। अभी तक ओडीआई इंटरनेशनल में उतना अच्छा नहीं कर पाया, हालांकि डोमेस्टिक लेवल पे इनका भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस रही है। बाकी यहाँ पे अभी मेरे हिसाब से कोई नहीं खेलेगा। तो फिलहाल दोस्तों मैंने यहाँ पे इन तीनों को लिया है। तो फिलहाल जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी रजा को दिया है, वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे कैम्फर को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन सीवीसी के रहेंगे वो यहाँ पे ट्रैक्टर रहेंगे। इनके अलावा आप यहाँ पे देखोगे तो बर्ल, ये चार बेस्ट ऑप्शन है। और अगर यहाँ पे आयरलैंड की टीम पहले बॉलिंग करे तो अडेयर भी कोई खराब ऑप्शन नहीं है। इन पांच में से आप किसी को भी बना सकते हो। फिलहाल के लिए मेरी ये टीम है। अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।